नमस्कार दोस्तों, मैं मनोज कुमार एक बार फिर से स्वागत करता हूं रोजगार समाचार में। आज की रोजगार समाचार में हम आपके लिए लेकर आए हैं बिहार लोक सेवा आयोग बीपीएससी के द्वारा आईटीआई यानी इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में वाइस प्रिंसिपल उप प्राचार्य के पदों के लिए रिक्रूटमेंट 2024 के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। संपूर्ण जानकारी पदों से संबंधित इस वीडियो के दौरान उपलब्ध कराएंगे, इसलिए वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें। साथ ही वीडियो को एक लाइक कर दें, अपने दोस्तों में शेयर कर दें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। साथ ही चैनल सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को दबाना ना भूलें। आओ शुरुआत करें नए कल की। दोस्तों, बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा विज्ञापन संख्या अट्ठाईस बटे दो हज़ार चौबीस के अंतर्गत श्रम संसाधन विभाग बिहार के अंतर्गत औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में उप प्राचार्य और उसके समकक्ष स्तर के कुल छिहत्तर पदों पर सुयोग्य भारतीय नागरिकों से ऑनलाइन मोड में आवेदन मांगे जा रहे हैं, महिला और पुरुष दोनों से। अनारक्षित के पद हैं चौदह, जिनमें से पाँच महिलाओं के हैं। ईडब्ल्यूएस के आठ पद हैं, जिनमें से तीन महिलाओं के हैं। एससी के सोलह पद हैं, जिनमें से छः महिलाओं के हैं। एसटी का एक पद है। अत्यंत पिछड़े वर्ग के बाईस पद हैं, जिनमें से आठ महिलाओं के हैं। पिछड़े वर्ग के पंद्रह पद हैं, जिनमें से पाँच महिलाओं के लिए हैं। टोटल पदों की संख्या है छिहत्तर, जिनमें से महिलाओं के लिए सत्ताईस पद आरक्षित किए गए हैं। दो पद स्वतंत्रता सेनानियों के लिए आरक्षित रखे गए हैं। दृष्टिबाधितों के लिए तीन पद यहाँ पर आरक्षित रखे गए हैं। इन पदों का वेतनमान सातवें वेतन आयोग के लेवल नौ में शुरुआती वेतन हर महीने तिरपन हज़ार एक सौ रुपये दिया जाएगा। न्यूनतम शैक्षिक योग्यता सीधी भर्ती के लिए किसी भी भारतीय विश्वविद्यालय से इंजीनियरिंग में डिग्री जैसे बीई, बीटेक, बीएससी इंजीनियरिंग या बीएस की डिग्री आवेदक ने हासिल की हो। साथ ही आपको ध्यान रखना है, विश्वविद्यालय अनुदान अनुदान आयोग के द्वारा मान्यता प्राप्त समन विश्वविद्यालयों यानी डीम्ड विश्वविद्यालयों से केवल रेगुलर तकनीकी पाठ्यक्रमों में दी गई उपाधि ही मान्य होगी। ओपन विधि या दूरस्थ शिक्षा के माध्यम से पाठ्यक्रमों की जो डिग्रियां हैं वो मान्य नहीं होंगी। विशिष्ट योग्यता एमटेक होनी चाहिए आवेदक ने संबंधित विषय में किसी भी विश्वविद्यालय से। आयु सीमा यहाँ एक अगस्त 2023 के आधार पर न्यूनतम बाईस साल, अनारक्षित पुरुषों के लिए अधिकतम सैंतीस साल, पिछड़े वर्ग अत्यंत पिछड़े वर्ग की पुरुष महिलाओं के लिए और अनारक्षित महिलाओं के लिए चालीस साल, एससी एसटी के पुरुष महिला दोनों के लिए बयालीस साल अधिकतम आयु सीमा रखी गई है। चयन प्रक्रिया जो होगी इन पदों पर आप देखेंगे लिखित परीक्षा और साक्षात्कार के माध्यम से चयन किया जाएगा। लिखित परीक्षा में 150 प्रश्न पूछे जाएंगे, मल्टीपल चॉइस बहुविकल्पीय।
इसमें जनरल इंजीनियरिंग साइंस पर 100 प्रश्न होंगे, सामान्य योग्यता जनरल एप्टीट्यूड पर 50 प्रश्न पूछे जाएंगे। हर प्रश्न का एक अंक निर्धारित होगा। सही उत्तर होने पर एक अंक दिया जाएगा और गलत उत्तर होने पर एक बटे चार अंक काट लिए जाएंगे, यानी नेगेटिव मार्किंग आपको यहाँ झेलनी होगी। परीक्षा की समय अवधि होगी तीन घंटे की। लिखित परीक्षा का जो पाठ्यक्रम है, आप यहाँ सामान्य जनरल एप्टीट्यूड्स के जो पाठ्यक्रम है यहाँ देख सकते हैं दिया गया है। साक्षात्कार जो होगा वो सौ अंकों का होगा, जिसमें से निर्धारित शैक्षिक योग्यता के 40 अंक होंगे। विशिष्ट योग्यता एमटेक के लिए 20 अंक दिए जाएंगे। इसके साथ ही कार्य अनुभव के लिए यहाँ पर 10 अंक दिए जाएंगे। साक्षात्कार जो होगा कुल 30 अंकों का होगा। लिखित परीक्षा में सफल होने वाले सभी कैंडिडेट्स को वर्गवार साक्षात्कार के लिए उन्हें बुलाया जाएगा। साक्षात्कार में सफल होने वाले उम्मीदवारों का स्वास्थ्य परीक्षण किया जाएगा आयोग द्वारा गठित शिक्षा बोर्ड के द्वारा। इसके बाद फाइनल मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी। आवेदन शुल्क यहाँ पर रखा गया है। बायोमेट्रिक फीस के रूप में सभी कैंडिडेट्स को दो सौ रुपये फीस पेमेंट करनी होगी। सामान्य वर्ग के लिए सात सौ पचास रुपये, दो सौ दो सौ रुपये के अतिरिक्त, जबकि बिहार राज्य के अनुसूचित जाति जनजाति के लिए दो सौ रुपये केवल, जिसमें बायोमेट्रिक भी शामिल है। बिहार राज्य के स्थायी निवासी आरक्षित अनारक्षित वर्ग की महिलाओं को दो सौ रुपये, दिव्यांगजनों को दो सौ रुपये, अन्य स्टेट के रहने वालों को सात सौ पचास रुपये फीस पेमेंट करनी है, चाहे वो किसी भी वर्ग से संबंध रखते हैं। फीस का पेमेंट केवल ऑनलाइन मोड में credit card, debit card, net banking, UPI के माध्यम से किया जा सकता है। फीस एक बार पेमेंट हो जाने पर वो किसी भी परिस्थिति में वापस नहीं की जाएगी। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म 25 मार्च से लेकर 16 अप्रैल 2024 के बीच में आप भर सकते हैं और संबंधित डॉक्यूमेंट्स को ऑनलाइन मोड में फ़ोटो सिग्नेचर, ये सभी चीज़ें ऑनलाइन मोड में आप अपलोड कर सकते हैं। दोस्तों, पदों से संबंधित अन्य सभी डिटेल महत्वपूर्ण जानकारी के लिए आपको विज्ञापन को जरूर पढ़ लेना चाहिए। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने से पहले ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आपको बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन की वेबसाइट पर जाना होगा। अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करना है, जिससे आपके सामने बीपीएससी ऑनलाइन एप्लीकेशन वाला बटन दिखाई देगा। इस पर क्लिक करना है, जिससे आपके सामने कुछ इस तरह का वेब पेज ओपन होगा। यहाँ ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के जितने भी एडवर्टाइजमेंट वर्तमान समय में एक्टिव हैं वो यहाँ पर दिखाई देंगे। अप्लाई ऑनलाइन वाले बटन पर आपको क्लिक करना है संबंधित एडवर्टाइजमेंट के सामने जाकर, और इस तरह से आप।
औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में वाइस प्रिंसिपल के पदों के लिए अपने एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट करा सकते हैं। ध्यान रखना है, ऑनलाइन अप्लाई करने की जो अंतिम तिथि है वो है 16 अप्रैल 2024 तक। तो आशा करते हैं पदों के संबंध में उपलब्ध कराई गई जानकारी आपको अच्छे समझ आ गई होगी। ये वीडियो को एक लाइक कर दें, अपने दोस्तों में शेयर कर दें। चैनल पर पहली बार आए हैं और चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो लेटेस्ट रोजगार समाचार डेली हिंदी में जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें। तो दोस्तों मिलते हैं लेटेस्ट रोजगार समाचार लिए नई वीडियो के माध्यम से। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।